नमस्का दोस्तों Stock Market Studies में फिर से एक बार अपसागत है तो आज मैं फिर से एक नया stock के बारे में डिसकस करूंगा तो आज का जो stock है वो electricity supply का काम करते है और इसका जो main business है वो West Bengal में है तो यह जो stock है इसका जो जवतस्त news आया है उसी के बारे में मैं आपे बात करना वाला उसको तो lottery लग गया क्योंकि company ने अच्छा का सब split करने का फैसला लिया है वो भी split का date और details भी आपको दिखाऊंगा तो वीडियो को पूरा दिखिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्रीमिन के तो जरू सब्सक्रीब कर दिजिए रती साथ बेल आइकन को पेसकर को all भी क को दिखा देता हो और कौन सा date में आप एक company split करने वाला है खुद का share को उसके बारे में भी आप देख सकते हैं आप दिखिए company regulation of 42 मतलब 42 of savy के rules wise आप company ने फैसला लिया है split करने का वो भी दिखिए कौन सा date में split क्या जाएगा वो date आप देख लिजिए Monday September 20 मतलब September 20 में ए एक company का share जो है वो split होने बाला है वो भी देखिए कितना जबदा split होने बाला है मतलब यहाप देखिए equity share of face value कितना था 10 रुपिया था अभी बो share value कितना होने बाला है 1 रुपिया मतलब 1 is to 10 ratio का यहाप ए फेज मतलब split होने बाला है मतलब आप मानके चलिए आपके पास एक share है तो आपको 10 share मिलने वाला है और आपके पास 50 share है तो आपको करीबन 50 multiply 10 मतलब 500 share आपको होने वाला है तो जब बहुत जबतस यह news है और इस company में जितने सारे share holder है मतलब पहले से share खरीद के रखा है तो उसको तो lottery लग गया और अच्छा कासा यहापे split करने के बाद अच्छा कासा price range में भी आपको देखने को मिलेगा इस share को और आप खरीदारी करना चाते है तो उस time भी भी कर सकते है तो इसका जो last date रहेगा वो 10th, sorry 20 September उससे पहले आपको खरीदारी करना होगा तो कौन सा date में आप खरीदारी करेंगे तो आपको इस share मिलेगा वो भी आपको में दिखा देता हो यहापे में एक calendar open करकर रखा हो यहापे जो September मांद का calendar है यहापे दिखिए जो बताए गया है 20 यहापे दिखिए 20 September में आपको split देखने को मिलेगा तो आपको 20 September से एक दो दो दिन नहीं है यहापे दिखिए 19 September और 18 September दो दीन ही market बंद है मतलब Saturday or Sunday है तो 17 September Friday है तो आपको खरीदारी करना होगा 16 September से पहले तो मतलब आप 16 September market बंद हाने से पहले आप खरीदारी कर लेंगे तो आपको जुरूर इस share का bonus मतलब split आपको मिलेगा तो आपको split के जादा लेना ही है तो आप 16 September से पहले आप खरीदारी खर लेजिएगा और यह था न्यूज और कॉम्पानी के पार्फोर्मेंस उसको में एक बार आपको दिखा देता हो कॉम्पानी जब दसता है इसका पार्फोर्मेंस भी आप देख लीजिए कितना अच्छा का सा तो ओभरल बात करो रेविनी धीरे धीरे ग्रोथ हो रहा है कॉम्पानी का यह भी एक पॉजिटिव न्यूज है शाती साथ नेट प्रॉफिट के बारे में बात करो देखे कितना जब दस नेट प्रॉफिट कॉम्पानी ने दिया है 2017 में 600 क्रोड 18 में 800 क्रोड 19 में 1100 यह ञें कि तो पार्फोर्मेंटस है फाइब अद फर्सक्रोन के चबारे में बात करूँछ कॉम्पानी क है उन ध्व take बारे में बात करो तो कोंपानी देखा जब जबदस है पिछले साल में 98 था 2019 में 89 था 2018 में 68 था तो यह पर आपको में अवराल बात करें कमपाणी के बारे में जबदस कमपाणी है यह पर शेयर होल्डिंग पैटरन भी आप देखेंगे तो आपको अच्छा कासा शेयर होल्डिंग पैटरन भी देखने को मिलेगा प्रोमोटर के पास करीबन 50% का सेयर होल्डिंग यह पर एफ़ाई के पास करीबन देखा जाए 13% सेयर होल्डिंग डियाई के पास यह पर 23% का सेयर होल्डिंग पब्लिक के पास यह पर करीबन 13% का सेयर होल्डिंग और आदस के पास यह पर कोई भी सेयर होल्डिंग अभी भ जब अदस्त है। मैं यहीं बार-बार कह रहा हूं के कोमपणी का परफोर्मेंस जब अदस्त है। आपको स्टॉक में खरीदरी करना ही है तो आप थोड़ा सा स्टाडी कर लेजे। कॉमपणी देखिए लार्ज कप कॉमपणी है। और सुरी माँ भी चाता हूँ कॉम्पानी का नाम भी है आप देख सकते हैं काम करते है और कॉम्पानी का प्राइस रेंच चल रहा है वो भी आजी के दिन 758 में क्लोजिंग हुआ है कंपड याउल स है और कंपानी के च्छित पर्फॉर्मेंथ है आप देख से क्पानी का प्यास एकदम लो लेवल में है अच्छा आएलेलर से सिर्फ 12 रूपीज पीरेसी है और डेविडेन भी कुम्पनी अच्छा का सा दे चुके है 5.94 परसेंट कुम्पनी के बस करजा थोड़ा सा ज्याता है 7000 करोर कुम्पनी के बस कैस भी देखिए करीवन देखा जाए 956 करोर का यापे कैस भी है फेस बेली यापको 10 दिखाई दे रहा है 20 सेप्टेमबर के बाद यापे फेस बेली आपको सिर्फ एक देखने को मिलेगा मतलब वान देखने को मिलेगा क्योंके कॉम्पनी स्प्लीड होने बाला है उसी का निउस में आपको पहले दिखा चुका हो तो आपको स्प्लीड का फ कॉम्पनी 6 पोजिशन में है और यापे 10,000 करड़ का मार्केट के बेलाशन है कॉम्पनी का सेल्स ग्रोथ और प्रफिट गोथ अभी भी मैनास में चल रहा है क्योंकि को पार्फॉर्मेंस है थोड़ा सा सेल्स ग्रोथ कम होने को देखने को मिल रहा है वह भराल कॉम्पनी क कंपानी के उपर आप स्टेडी कर सकते हैं मुफानी कंपानी कि जो डीटेल्स हैं यह आपको दिखा दूँ कंपानी का IJION ECC है कालकाटा कंपानी सपूर्ट करूप्लाइब कंपनिय। कंपाटा शार। company है आप यहाँ पर देख सकते है company के टोटल employee है वो 2020 के साल के हिसाब से 7886 employees है बहुत अच्छा खासा company काम कर रहा है revenue अच्छा खासा जेनाट भी कर रहा है तो overall इसका chart pattern भी एक बार आपको दिखा दूँँ इसका chart pattern में दोनों BSC और NSC दोनों side में आपको दिखाऊंगा या पर क्यूंकि BSC में आप देखेंगे आपको maximum chart pattern देखा दूँँ तो करीबन आपको 2400% का return आपको देखने को मिलेगा क्यूंकि BSC का जो starting हो था 1999 से आप लिस्टिंग होने को देखने को मिला NSC में और BSC में आप देखेंगे तो करीबन आपको 771% का return देखने को मिलेगा है कॉंपणी देखिए एक parallel moment में चल रहा है तो future में आपको अच्छा का सा rally देखना ही है तो इस type stock में आपको जोरू study करके invest करना चाहिए कॉंपणी को split होने बाला है तो कॉंपणी का price range अभी 705.57 है तो मान के चलिए कॉंपणी 800 तक भी चला जाते है तो कॉंपणी में आपको split होने के बाद सर्व 80 रूपीज में देखने को मिलेगा वो भी 20 September के बाद आपको 80 रूपीज के अंदर देखने को मिलेगा क्योंके company 1-10 ratio में split भी होने वाला है तो यह था पूरा news और total details आप company को पर study करिए और investment करने के लिए सोचिए असा करता हूँ पूरा details आपको जानकर है मिल चुका होगा तो प्लीज मेरे वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए दोस्तों को सेर भी करिए और मे next stock लेका तब तक के लिए अच्छा से रहिए अपने ख्याल रखिए बाई बाई